आपको उता दें समय के हिसाब से वेक्ती के जीवन में तरह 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 शड़ावा आते ही रहते हैं अभी खुर्शी तो कभी गम आते हैं बता देंं जीवन में होने वाली सभी परेशानी का मोखे कारण गरह 你要 नहीं के चलते परेशानी का सामना करना पड़ता है राशी और पुंडली के आधार पर यह सब होता है फाइदे जुक्सान व्यक्ति के जीवन का एक हिस्सा होते हैं हर साल, हर महीनी, हर मिनट कुछ ना कुछ जरूर बदलता है ऐसा ही अब कुछ हो रहा है जो तिस शास्तर में बताया जा रहा है नावंबर महीने में कुछ राशियों की किस्मत संतोशी मा चमकाने वाली है पाता संतोशी की गरपा से इन राशियों का भाग पूरा बदल जाएगा इस राशिय के लोग जो भी काम शुरू करेंगे इनके द्वारा कि वैस सारे कामों में इनको लाग ही लाब होगा चिता करने की जवरत नहीं है अताल लक्षमी के आशिवाद से आपको बहुत ज़ादा लाब होगा साथी जीविन का हर आयाम आपके लिए आसार हो जाएगा अब व्यपार करने वाले लोगों के लिए काफी ज़ादा लाब होगा जो लोग नौबरी करते हैं नौपरी में भी प्रमोशन मिलने की चांस बन रही है आये जानते हैं आखिर कौन सी है वो खुश नसीव राशिया कुम्भ, कन्या और रशव राशी बहुत लंबे समय बाद बन रहे हैं इस महायोग में बहुत ज़्यादा आपको लाब होने वाला है माता संतोशी आपकी किस्मत का बंडा खुलने वाली है व्यापार के मामले में आप बहुत ही लखी सागत होने वाले हैं इनको कोई भी खुश खबरी मिल सकती है अब कोई भी समस्या नहीं रहेगी पता दें कि आब वो आपको खुशी का माफॉल बना रहेगा आपका मन प्रसंद होगा पदिक्षा प्रतियोगिता में कड़ी महिनत की बाद ही सफलता हासिल होगी पैतरिक संपत्य मिलने के योग हैं व्यापार में काफी ज़ादा लाब होगा अपने प्रमोशन होने के चांस बनते नजर आ रहे हैं परिवार के सबस्यों के साथ आपका सहयोग आपको बहुत आगे लिके जाएगा साथ ही आपको अपने घर परिवार और रिष्टिदारों की साथ मिलकर कुछ काम करने होगी जिनके चलते आपके जीवन में बहुत ज़ादा खुशी आएंगी समाज भी आपका संबान करेगा साथ ही आपके माता पिता भी अपने आप पर आप खोले कर गर्व महसूस करपाएंगे आप कुछ ऐसे पद पर हासिद हो सकते हैं जिस पद के वो हकदार हैं बलकि आपके माता पिता भी इस बात को सोच कर अपना जहन्दा बुरंद करते हुई नजर आएंगे इस समय आपके लिए बेहत ही शुन बन रहा है इस समय माता संतोशी की करपा का पूरा लाब उठा सकते हैं साथ ही सचे मन से और बड़ी शद्धा भाव के साथ आप माता संतोशी की पूजा करेंगे झाल